गाइज मैं अपने सारे Google Adsense अकाउंट्स को मिला के सात आठ हजार डॉलर की अर्निंग मंथली कर लेता हूं और Affiliate Marketing से भी चार पांच हजार डॉलर मेरा महीने का बन जाता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा प्लेटफॉर्म मेरे हिसाब से बेस्ट रहेगा बिगिनर्स के लिए। आपको Google Adsense पे काम करना चाहिए या फिर आपको Affiliate Marketing के ऊपर काम करना चाहिए। मैं पिछले सात सालों से जो चीजें मैंने सीखी हैं उसको लेकर आपको एक एक्सपीरियंस शेयर करूंगा आपके साथ, ताकि आपको पता चले जो गलतियां मैंने करी हैं वो आप ना करो और आप एक बेटर एड प्लेटफॉर्म को यूज करके अपनी साइट को मोनेटाइज कर सकें। तो यार इस वीडियो को बिगिनर्स लास्ट तक जरूर देखते रहें। Hello guys, welcome to our YouTube channel web beast. Guys सात साल पहले जब मैंने blogging स्टार्ट करी थी उस टाइम पे मुझे Affiliate Marketing का कुछ भी आइडिया नहीं था। उस टाइम पे मुझे सिर्फ Google Adsense का पता था और मैं Google Adsense के पीछे ही भागता रहा। अभी रिसेंटली दो साल पहले मैंने Affiliate Marketing भी स्टार्ट करी और आज के टाइम पे Affiliate Marketing भी मुझे बहुत अच्छा रेवेन्यू दे देता है। मेरा जो टोटल रेवेन्यू जनरेट होता है उसमें मेजॉरिटी पोर्शन Affiliate Marketing और Google Adsense से ही है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एज अ बिगिनर आपको कौन से प्लेटफॉर्म पे काम करना शुरू करना चाहिए 2021 के अंदर, ताकि आप भी मेरी तरह बाद में ये ना कहो कि यार उस टाइम पे मैंने Affiliate Marketing स्टार्ट करी होती तो आज के टाइम पे बहुत ज्यादा मेरा रेवेन्यू बढ़ गया होता। क्योंकि अगर आप देखो तो सात साल में मैंने जितना काम करा है उसमें मैं सात आठ हजार डॉलर कमा लेता हूं Adsense से, लेकिन सिर्फ दो साल के अंदर मैं Affiliate Marketing से पांच हजार डॉलर तक जो है इजीली कमा लेता हूं। कभी पांच हजार आ गया, कभी साढ़े चार आ गया, चार आ गया। तो ये सारी चीजें आपको मैं बता दूंगा, फिर आप डिसाइड कर पाओगे बहुत इजीली कि आपके लिए कौन सा प्लेटफॉर्म बेस्ट रहेगा। तो वो सब कुछ यार वीडियो में बता ही दूंगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने तो हाँ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस चैनल पे मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूं। जो चीजें मैंने blogging के अंदर सीखी हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपके साथ शेयर करता हूं, ताकि आप उन एक्सपीरियंसेस को लेकर अपनी blogging जर्नी में इंप्लीमेंट कर सकें। और वीडियो यहां तक पसंद आ रहा है, अच्छा लग रहा है तो यार डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक भी कर देना। तो सबसे पहले जो Affiliate Marketing है, जिन्हें नहीं पता है उन्हें मैं बता दूं, Affiliate Marketing में बेसिकली आप दूसरी कंपनीज के प्रोडक्ट्स को सेल करवाते हो। जब आप उस प्रोडक्ट को सेल करवा देते हो तो उस सेलिंग के ऊपर आपको एक एफिलिएट कमीशन मिलता है। अब ये एफिलिएट कमीशन कुछ भी हो सकता है, दो परसेंट, पांच परसेंट, दस, पंद्रह, बीस, पचास, साठ, कुछ भी परसेंटेज आपको मिल जाएगा ऑर्डर वैल्यू के ऊपर। और कोई कोई कंपनीज तो आपको फिक्स्ड रेट भी देती है। अब एफिलिएट के लिए प्रोडक्ट्स बहुत सारे हैं, वो प्रोडक्ट आप अपने blog के हिसाब से चूज कर सकते हो। Affiliate Marketing के ऊपर मैंने मल्टीपल पेमेंट प्रूफ शेयर करके रखे हुए हैं, उन पेमेंट प्रूफ के लिंक आपको आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, देख लेना, आपको मोटिवेशन मिलेगा। मैंने एक पांच लाख रुपए की मंथली अर्निंग का Affiliate earning proof भी शेयर करा था, उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा। अब ये तो सीन रहा पूरा Affiliate Marketing का, जहां पर आपको प्रोडक्ट सेल करवाना होता है, किसी बंदे को आप रेकमेंड करते हो और वो खरीदता है।
लेकिन खरीदने में थोड़ी सी दिक्कत आती है, बंदे का दिमाग है, वो लेना चाहता है, नहीं लेना चाहता है, उसे आपकी अथॉरिटी अच्छी लगे ना लगे। तो इससे एक सिंपल वे है Google Adsense. Google AdSense एक डिस्प्ले बेस्ड एड नेटवर्क है जहां पर आप अपनी साइट के ऊपर Google Adsense के बैनर्स को लगाते हो। जब लोग आके आपकी साइट को व्यू करते हैं तो वहां पर उन्हें वो बैनर दिखते हैं, फिर उस पर जब वो क्लिक करते हैं तो आपको पर क्लिक कुछ रेवेन्यू मिलता है। वो चीज आपकी कंट्री के ऊपर डिपेंड करता है, जैसी भी कंट्री पे जाके आपकी एड्स दिखेंगी वहां पर कितना सीपीसी है, क्या आपका कीवर्ड का है, सब कुछ उस पर डिपेंड करके आपको कुछ सीपीसी मिलेगा, आपको पर क्लिक कुछ पैसे मिलेंगे। और यही पूरा पूरा फंडा है Google Adsense का। तो यार अब हम बात करते हैं कौन सा प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट रहेगा एज अ बिगिनर। तो यहां पर दो प्लेटफॉर्म्स की हम बात कर रहे हैं, बाकियों को अभी हम नेग्लेक्ट करेंगे। सबसे पहला हमारा Google Adsense और दूसरा है affiliate marketing. Google AdSense के मेरे पास मल्टीपल अकाउंट्स हैं और उनके मैंने टाइम टू टाइम अलग अलग अकाउंट्स के अर्निंग प्रूफ शेयर किए हुए हैं। अभी मैंने पिछले महीने एक अकाउंट का अर्निंग प्रूफ शेयर किया था डेढ़ लाख रुपए का। वो वीडियो आप देखना चाहते हो तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, डेफिनेटली आप वो देख लेना। और सात आठ महीने पहले मैंने अपने दूसरे AdSense अकाउंट का अर्निंग प्रूफ शेयर किया था, चार हजार डॉलर के आसपास का अमाउंट था। उस वीडियो का लिंक भी आपको आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, डेफिनेटली आप उसे भी चेकआउट कर सकते हो। इस टाइप के अर्निंग प्रूफ मैं यूट्यूब पे बहुत कम शेयर करता हूं, लेकिन इंस्टाग्राम पे मैं टाइम टू टाइम अपडेट देता रहता हूं, कौन सी पेमेंट आई है, कितनी आई है, कहां से आई है। तो अगर आप मेरे अर्निंग प्रूफ देखना चाहते हो तो उसके लिए आप डेफिनेटली मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिंड कमेंट में मैं दे दूंगा, डेफिनेटली आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लें। अब यहां तक तो बात हो गई कि Google Adsense एक एंटिटी हो गई और affiliate marketing एक एंटिटी हो गई। अब आपके लिए कौन सा प्लेटफॉर्म बेस्ट रहेगा, आपको एज अ बिगिनर कौन सी चीज को ट्राई पहले करना चाहिए, तो अब उसका मैं जवाब देता हूं। तो यार जो सबसे पहली चीज वो है कॉम्प्लेक्सिटी। Affiliate marketing थोड़ा ज्यादा कॉम्प्लेक्स है एज कंपेयर टू AdSense, क्योंकि AdSense में आपको सिंपली बैनर लगा देने और ज्यादा से ज्यादा आपको बैनर की पोजीशन चेंज करनी है क्लिक्स के हिसाब से। कहीं आप बैनर लगाते हो वहां पे ज्यादा क्लिक आएंगे, आपको ज्यादा रेवेन्यू बनेगा, और कहीं आप वहां से हटा दोगे तो बहुत थोड़ा सा कम बनने लग जाएगा रेवेन्यू। लेकिन Affiliate Marketing के अंदर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Affiliate Marketing के अंदर आपको कन्वर्जन के ऊपर ध्यान देना होता है। लोग आके आपके लिंक के ऊपर क्लिक करें लेकिन बाद में जाके वो उस चीज को परचेज ना करें तो आपको एक रुपया भी नहीं बनने वाला है। Affiliate Marketing थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, आपको ध्यान देना पड़ता है अपने कंटेंट के ऊपर, आपने किस तरीके की इमेजेस यूज करी है, कौन सी वीडियो यूज करी है, ताकि यूजर आपका कन्विंस हो जाए उस प्रोडक्ट को परचेज करने में। क्योंकि प्रोडक्ट परचेज करेगा तभी आपको कमीशन मिलेगा, क्लिक्स का आपको कोई पैसा नहीं मिलने वाला है। तो ये चीज मैंने अपने एक्सपीरियंस में देखी है कि जो टाइम मैंने AdSense के ऊपर दिया है, मैंने सीखा है ओवर द टाइम किस तरीके से प्लेटफॉर्म काम करता है, वो चीज मुझे बहुत ज्यादा हेल्प करी है Affiliate Marketing में जल्दी ग्रो करने के लिए। लेकिन अगर आप as a beginner affiliate marketing को ही स्टार्ट करते हो तो मुझे ऐसा लगता है कि ज्यादातर बिगिनर्स कंफ्यूज ही हो जाएंगे, उन्हें बहुत टाइम तक क्लिक्स नहीं आएंगे, फिर वो डीमोटिवेट होकर काम ही छोड़ देंगे। लेकिन इस चीज से बचने के लिए आप स्टार्टिंग के डेज में Google AdSense को अप्लाई कर सकते हो। जब आपको रेवेन्यू आता हुआ दिखेगा एक डॉलर, डेढ़ डॉलर, दो डॉलर, तो उस चीज से आप मोटिवेटेड रहोगे काम करने के लिए। और एक बार आप इस फील्ड के अंदर थोड़ा बहुत रेवेन्यू जनरेट कर लो, उसके बाद फिर आप Affiliate Marketing की तरफ भी जा सकते हो। अब ये चीज मैं सिर्फ एब्सोल्यूट बिगिनर्स को ही रिकमेंड करूंगा।
अगर आपको पास में थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है तो डेफिनेटली आप Affiliate Marketing को भी ट्राई कर सकते हो। इसके बाद जो नेक्स्ट चीज रहेगी यार वो है ट्रैफिक। AdSense में आपको बहुत ज्यादा ट्रैफिक चाहिए एक रेवेन्यू जनरेट करने के लिए। वही सेम रेवेन्यू अगर आप Affiliate Marketing से जनरेट करना चाहते हो तो आपको कम ट्रैफिक चाहिए होता है। अभी मैंने रिसेंटली अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा था कि कितने क्लिक्स आपको चाहिए सौ डेढ़ सौ डॉलर की अर्निंग करने के लिए। उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप डेफिनेटली उसे चेकआउट कर सकते हो। वहां पे मैंने शेयर किया था कि अगर आप सौ डेढ़ सौ डॉलर की जो अर्निंग है वो AdSense से करना चाहते हो तो आपको बहुत ज्यादा क्लिक्स चाहिए, बहुत ज्यादा ट्रैफिक चाहिए। लेकिन वहीं पर अगर आपको Affiliate Marketing से वो रेवेन्यू जनरेट करना है तो आप विद डेढ़ सौ दो सौ क्लिक्स वो चीज अचीव कर सकते हो, बहुत इजीली हो जाता है। सिर्फ आपकी जो ऑडियंस है वो टारगेटेड होनी चाहिए, बाकी सारा का काम आपकी ऑडियंस खुद ही आगे कर देगी, तो आपको ज्यादा ट्रैफिक की जरूरत नहीं पड़ती है। एक चीज यहां पर मैं आपको बता दूं कि लोग इस कंपैरिजन को देख के यार AdSense में इतना ज्यादा ट्रैफिक चाहिए, दस पंद्रह हजार बंदे दिन के आने चाहिए और यहां पर सिर्फ दो सौ तीन सौ से ही काम चल जा रहा है, तो इस चीज को देख के लोग Affiliate Marketing की तरफ दौड़ने लग जाते हैं। लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं अपने एक्सपीरियंस से कि जितनी मेहनत आपको ये पंद्रह हजार का ट्रैफिक लाने में लगती है फॉर Google Adsense, उतनी ही मेहनत आपको इस 200 ट्रैफिक को लाने में लगती है Affiliate Marketing के लिए, क्योंकि सिर्फ एक रैंडम यूजर को ले आने से वो सेल नहीं होने वाली है। अगर आप एक टारगेटेड ऑडियंस लेके आते हो तभी आपकी वो सेल जनरेट होगी, और ये चीज करना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट रहता है। तो अगर आप बिगिनर हो तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप Google Adsense की तरफ ही जाएं, क्योंकि स्टार्टिंग के डेज में ये चीज नहीं रहती है दिमाग में कि भाई टारगेटेड ऑडियंस कौन सी है और रैंडम ऑडियंस कौन सी है। तो बिगिनर्स के लिए मैं यही बोलूंगा कि यार विदाउट कॉम्प्लेक्सिटी आप Google Adsense के ऊपर स्टार्टिंग में काम करो। एक बार आपको यहां का थोड़ा बहुत होल्ड हो जाए कि कैसे आपको आर्टिकल्स लिखने हैं, किस टाइप का आपको ट्रैफिक आ रहा है, वहां पर कोई अगर आप प्रोडक्ट सेल करवा पाओ तो उसके लिए आप छोटा सा कोई लिंक दे सकते हो। अगर सेल्स आने लग जाए तो उस चीज को आप स्केल ज्यादा कर सकते हो। लेकिन स्टार्टिंग में AdSense is good, एक बार आपको एक्सपीरियंस मिल जाए उसके बाद आप affiliate marketing definitely try out कर सकते हो। तो गाइस I hope आपको एक रफ सा आइडिया मिल गया होगा कि आपको कौन सा प्लेटफॉर्म यूज करना चाहिए। बिगिनर्स के लिए मैं हर दिन यही रेकमेंड करूंगा, Google Adsense ही आप ट्राई करो। मैंने अलग अलग जगह पे आपसे ही पूछा था कि भाई आप कौन सा प्लेटफॉर्म बेस्ट है, इंस्टाग्राम पे पूछा, टेलीग्राम पे पूछा, यूट्यूब पे भी पूछा, तो बहुत ही मिक्स्ड सी रिएक्शन आई। तो मुझे ऐसा लगा कि आपको एक वीडियो के फॉर्म में बता देना चाहिए कि बिगिनर्स के लिए कौन सा प्लेटफॉर्म बेस्ट रहेगा, ताकि आप कोई गलती ना कर दो और सिर्फ इस चीज की वजह से कि आपने एक प्लेटफॉर्म को गलत चूज करा है, वहां पे सेल्स नहीं आ रही और फिर आप जाके कर दे रहे हो कि भाई blogging ही खराब है, तो वो चीज ना हो, आप यहाँ पे काम करते रहो। उसके लिए मैंने ये वीडियो बना के रख दिया। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो यार डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक कर दें। अपना कोई भी थॉट हो, क्वेरी हो, दिक्कत आ रही जिंदगी में, भाई से बात करें, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और चैनल पर नए हो और आप भी blogging की मदद से, Affiliate Marketing की मदद से अर्निंग करना चाहते हो तो मैं अपने इस चैनल पर आपके साथ वही experience free of cost share करता हूं। जो चीजें मैंने सीखी हैं, मेरी गलतियां, मेरी सक्सेस, वो सब कुछ मैं इस चैनल के ऊपर शेयर कर देता हूं फ्री ऑफ कॉस्ट। उस नॉलेज को लेने के लिए आप डेफिनेटली हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएं, सब्सक्राइब कर लें।
और अगर आपने अभी तक मैं इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मैं अपने लाइव प्रूफ इंस्टाग्राम पे शेयर कर देता हूं और टाइम टू टाइम मैं वहां पर लाइव सेशंस के थ्रू आपके साथ इंटरैक्ट भी करता हूं। तो अगर आपको कोई दिक्कत है, आप मुझसे कुछ डायरेक्टली पूछना चाहते हैं तो उस लाइव सेशन का आप पार्ट भी बन सकते हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो करने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिंड कमेंट में दिया हुआ है। डेफिनेटली आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लें। That's all for this video. I meet in the next one. Till then bye bye.